नमस्कार, कैसे हैं आप? योग आयुर्वेद से स्वस्थ रहने के प्रकल्प में संधिवात अर्थराइटिस गठिया, इसका मैं कुछ आज निदान चिकित्सा के माध्यम से वर्णन करूँगी। अर्थराइटिस गठिया मित्रों बहुत ही भयंकर पीड़ादायक कष्टदायक रोग है। रोग तो सभी ऐसे हैं, लेकिन इसमें जब हमारी हड्डियों के जोड़ों में सूजन आ जाती है, अकड़न हो जाती है, जकड़ जाती है हड्डियाँ, और उभर उभर के हमारे रोग जो बाहर आता है, मांसपेशियों में भी सूजन दिखने लग जाती है, तब हमें बड़ा ही दर्द होता है। हमारी दिनचर्या रोजमर्रा के कामों में बड़ी समस्या होती है, कैसे करें क्या करें, हम बहुत ही परेशान हो जाते हैं। तो ये देखिए, ये होती कब है? लगभग 35 साल की उम्र के ऊपर लोगों को ये रोग होना शुरू हो जाता है। ये होता सब हमारी लापरवाही की वजह से है कि हमने क्या खाना है, कब खाना है, कैसे खाना है, हम इस पर ध्यान नहीं करते। प्राचीन बुजुर्ग कहा करते थे कि मासिक धर्म में हमने ठंडा नहीं खाना, खट्टा नहीं खाना, ऐसा नहीं खाना, ज्यादा बाहर नहीं निकलना, लेकिन आज ये सब कुछ मजबूरियों से, कुछ हमारी लापरवाही से हमें करना पड़ता है। तो ये मुख्य कारण है कि हमारे अंदर ये रोग पनप रहा है। और आज तो बच्चों में भी ये देखा जाने लगा है कि जोड़ों में दर्द है, जकड़न हो रही है, क्या करें, बहुत परेशान है। अब क्या होता है कि इससे शरीर में अपाहिज जैसी स्थिति बन जाती है, क्योंकि हम पराधीन से हो जाते हैं, कोई उठाए कोई बिठाए, जोड़ क्षतिग्रस्त हो जाते हैं, सूजन बढ़ जाएगी, हड्डियों में स्वेलिंग रहेगी, मांस भी वहां बढ़ जाएगा तो हड्डियों में टकराहट होगी, तो टूटने फूटने का भी डर रहता है। जोड़ों में सूजन, गर्माहट रहना, और जिस जोड़ में हमें अर्थराइटिस की समस्या हो रही है वहां लालिमा आ जाना, ऐसे ये कुछ हमारे लक्षण इसमें दिखाई देते हैं। ये रोग अधिकतर घुटने, नितंब, टखने ऐसी जगह ज्यादा होता है, क्योंकि जहां हमारे पैर, हमारे हाथ ज्यादा चलते हैं, ज्यादा जहां हमारे जोड़ों में समस्या होती है और रोजमर्रा के काम में वही अंग हमारे प्रभावित होते हैं। अर्थराइटिस के प्रकार मैं बताना चाहूंगी, एक्यूट अर्थराइटिस, ये अस्थि क्षय होता है इसमें, रूमेटाइड गठिया, इसमें आम बात, कफ जहां अस्थियों में जुड़ जाता है तो आम बात बन जाती है। और यह है ऑस्टियोआर्थराइटिस, इसमें अस्थि क्षय होता है, इसमें जो हड्डियां टूट जाती हैं, घुल जाती हैं या घिस जाती हैं। और चौथा होता है गाउट। ये हमारे प्रकार हैं एक्यूट, इसमें भी अस्थि क्षय गठिया कह देते हैं इसको, लेकिन इसमें इतना हमारी अस्थियां प्रभावित नहीं होती। रूमेटाइड में आम बात, कफ भी साथ में स्वेलिंग का कारण होता है, जम जाता है वहाँ जोड़ों में, आस्तियों में अस्थियाँ घिसने लग जाती हैं। देखते हैं कि हमारे घुटने की प्लेट कुछ अपने आकार से छोटी हो रही है, घिस रही है, और चौथी होती है गाउट। अब आधुनिक चिकित्सा में हम क्या करते हैं मित्रों, स्प्रीन ले ली, इंडोमेथिसिन ले ली, ये सब हम दवाइयाँ लेते हैं। ये सब दर्द निवारक दवाइयाँ हैं। थोड़ी देर के लिए हमें इनसे लाभ मिल जाता है और धीरे धीरे फिर वही स्थिति जब बढ़ जाता है तो हम क्या कहेंगे, चलो शल्य चिकित्सा करा ले लेते हैं, कृत्रिम धातु के यंत्र लगा लेते हैं, लेकिन ये समस्याओं का हल नहीं है। समस्याओं का हल योग और आयुर्वेद में है, जिसे हम कुछ तो पहले से ही सावधानियाँ बरतें और यदि रोग हो गया है तो फिर हम उपचार के रूप में योग और आयुर्वेद का आश्रय लें तो निश्चित रूप से ये रोग शांत होगा और आप स्वस्थ रहेंगे, प्रसन्न रहेंगे। धन्यवाद।